नमस्कार दोस्तों, अभी इसी हफ्ते साइक्लोन TAUKTE ने हम पे हमला किया था और CYCLONE YAAS भी अगले हफ्ते आने वाला है। अब जब भी कोई साइक्लोन कंट्री को करता है, पहली चीज़ दिमाग में आती है कि इन नामों का मतलब क्या है। शायद ही आप में से किसी ने TAUKTE नाम ये पहले सुना होगा। दोस्तों, इस साइक्लोन TAUKTE का नाम दिया गया था म्यांमार के द्वारा और इसका मीनिंग है गेको। गेको क्या है? ये एक लिजर्ड है। जी हाँ दोस्तों, ये प्यारा सा दिखने वाला जानवर, इसी के नाम पे इतने खूंखार साइक्लोन का नाम दिया गया था। आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि TAUKTE से यास तक कैसे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के नाम दिए जाते हैं। अभी यास जो अगले हफ्ते आने वाला है, ये भी साइक्लोनिक स्टॉर्म है और ये ओडिशा और वेस्ट बंगाल के कोस्ट को हिट करेगा। इसका नाम दिया गया है ओमान के द्वारा। यास क्या है? ये एक ट्री है जिससे गुड फ्रेगनेंस आती है, अच्छी सुगंध आती है और इंग्लिश में वर्ड अगर कंपेयर करें तो ये सिमिलर है जैस्मिन फ्लावर से। तो कैसे नाम दिया जाता है साइक्लोन्स का? 2000 में एक ग्रुप बना था नेशंस का, डब्ल्यू एम ओ और ई एस सी ए पी, मतलब वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और United Nations Economic and Social Commission for Asia and Pacific. So Asia के इस रीजन के जो कंट्रीज़ हैं, Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka और थाईलैंड, पहले इन देशों ने डिसाइड किया कि हम साइक्लोन्स के नाम देना शुरू करेंगे इस रीजन में। हर एक कंट्री ने जब अपना सजेशन भेजा, उसके बाद फिर एक पैनल ने इन नामों का फाइनलाइज किया। डब्ल्यू और एस्केप अपने शुरुआती दिनों के बाद एक्सपांड होने लगा और 2018 में, जी हाँ 2018 में Iran, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates और यमन, इन देशों को भी जोड़ा गया। आज इस लिस्ट में 169 साइक्लोन नेम्स है। जी हाँ, पहले से ही ये नाम डिसाइडेड है, ऐसा नहीं कि साइक्लोन आ रहा है तभी नाम डिसाइड हो रहा है। 169 नेम्स पहले से डिसाइडेड है। 13 कंट्रियों के 13-13 नाम दिए गए हैं, तो 13 इंटू थर्टीन वन सिक्सटी नाइन हो जाता है। इम्पॉर्टेंट क्यों है नाम देना? दोस्तों मान लीजिए जैसे अभी कोविड चल रहा है, आपको वेरिएंट्स के नाम याद है B one point one point seven, one point one point seven, तो ऐसे नाम रखना, कल को साइक्लोन TAUKTE के जगह हम नाम रख देते T one three nine to, तो क्या ये हमें बहुत टाइम तक याद रहता? नहीं, कन्फ्यूज़न होता। टेक्निकल टर्म्स है। साइक्लोन के नाम अगर हम रखते हैं तो वो इजी हो जाता है हम लोगों के लिए रिमेंबर करने के लिए। स्पेशली अगर आप एग्ज़ाम्स दे रहे हैं तो आपके लिए तो बहुत इजी हो जाएगा जब आप नाम सुनेंगे।
ये दूसरे टर्म्स में भी, जैसे technical terms, general public use के लिए, scientific community, media, disaster management सभी के लिए एक नाम जब हो जाता है तो ये इजी हो जाता है आइडेंटिफाई करना। और हर एक साइक्लोन के साथ कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, तो उन कैरेक्टरिस्टिक को भी एक रीजन के ऊपर स्टडी करने में अलग नाम मदद करते हैं। साइक्लोन्स के नाम ऐसे ही नहीं दिए नहीं दे दिए जाते कि हम कुछ भी नाम दे दें। इसके गाइडलाइंस हैं। गाइडलाइंस कुछ इस प्रकार हैं। जो नाम दिए गए हैं वो न्यूट्रल होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, वो न्यूट्रल होना चाहिए, वो अफेंड नहीं करना चाहिए पॉलिटिकली या फिर पॉलिटिकल फिगर्स को, रिलीजियस बिलीफ्स को, कल्चर्स और जेंडर को। नाम इस तरीके से चूज़ करना चाहिए कि वो सेंटिमेंट्स किसी भी ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन का ओवर द ग्लोब, जी हाँ सिर्फ इसी रीजन में नहीं, ओवर द ग्लोब हर्ट ना करें। वो रूड और क्रूअल नहीं होना चाहिए नेचर में, ये शॉर्ट होना चाहिए और इजी टू प्रोनाउंस होना चाहिए। आप कुछ हार्ड टर्म दे देंगे अगर अपने लोकल लैंग्वेज में तो वो प्रोनाउंस करना हार्ड होता है। इसीलिए आपने नाम सुना होगा यास, फनी, टुकाटे। बहुत हार्ड नहीं है ये सब नाम प्रोनाउंस करना। ये मैक्सिमम एट लेटर वर्ड्स हो सकता है और प्रोनाउंसिएशन इजी होने के साथ साथ इसे रिपीट नहीं किया जाता। जी हाँ दोस्तों, एक बार जब ये यूज़ हो जाता है उसके बाद ये सीज हो जाता है, इसके बाद इसका यूज़ नहीं होता। बात अगर करें हम इंडिया ने कौन से नेम सजेस्ट किए हैं, थर्टीन नेम जो इंडिया ने सजेस्ट किए हैं वो है गति, तेज, मुरासु, आग, व्योम, छोर, प्रवाहो, नीर, प्रभंजन, घूर्णी, अम्बुद, जलाधि और वेगा। ये कुछ नाम पब्लिक के द्वारा सजेस्ट किए गए हैं और फाइनल लिस्ट आईएमडी ने बनाया है। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से समझ आया होगा कि कैसे नाम हो सेलेक्ट किया जाता है। हर कंट्रीज थर्टीन नेम्स ईच देते हैं, थर्टीन कंट्रीज 169 नेम्स होते हैं और जब पहला कॉलम के नेम्स ख़त्म हो जाते हैं तो दूसरे कॉलम के नेम्स शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, आपको वीडियो समझ आया होगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? धन्यवाद। खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और इस मुश्किल घड़ी में सबका हौसला बनाए रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।